नमस्कार बच्चों, इस वीडियो लेक्चर में हम लोग डिस्कस करेंगे क्लास सेवेंथ के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और जो ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस होने वाले हैं ये साइंस के होंगे और चैप्टर का नाम है weather climate and adaptations of animal to climate. ठीक है, तो जो क्वेश्चंस होने वाले हैं ये NCERT और एग्जाम्पलर बेस्ड होंगे। और साथ ही साथ मैं ये बता देना चाहता हूँ कि जो क्वेश्चंस होंगे वो अप्रॉक्सीमेटली 35 क्वेश्चंस आज हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है humidity as you might know is measure of dash in air. तो ह्यूमिडिटी क्या मेजर करती है, तो इसका आंसर हो जाएगा मॉइस्चर। सेकंड क्वेश्चन पे आते हैं। सेकंड क्वेश्चन क्या है, इसमें कहा गया है report dash reports are prepared by meteorological department of the government. तो मीट्रोलॉजिकल डिपार्टमेंट का काम क्या होता है, ये कौन सी रिपोर्ट को पेश करती है, ये कौन सी रिपोर्ट को प्रस्तुत करती है, प्रिपेयर करती है, तो that is weather reports. Next question देखते हैं। Next question is question number 3। इसमें कहा गया है rainfall is measured by an instrument called dash. तो रेनफॉल जो मेजर करती है, जो रेनफॉल जो मेजर किया जाता है वो किस इंस्ट्रूमेंट से मेजर किया जाता है, तो that is rain gauge. Rain gauge से मेजर किया जाता है। आप लोग ने हमेशा देखा होगा जब भी रेनफॉल मेजर किया जाता है तो कुछ ऐसे लिखा रहता है सेंटीमीटर ऑफ वाटर, इस तरीके से चीज़ें लिखी रहती हैं, मतलब इतने सेंटीमीटर पानी बरसा, बरसात हुई। ठीक है, तो सेंटीमीटर में क्या करते हैं, रेनफॉल को हम लोग मेजर करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Next question is question number 4। Question number 4 देखते हैं क्या है। तो क्वेश्चन नंबर 4 में बोला गया है the day to day condition of atmosphere at a place with respect to the temperature, humidity, rainfall. देखिए डे टू डे की बात करी गई है, डे टू डे कंडीशन जो होती है उसको क्या बोलते हैं, that is called weather. ठीक है, तो इसमें बी ऑप्शन आ जाएगा। क्वेश्चन नंबर 5 देख लेते हैं। 5 में क्या बोला गया है, इसमें कहा गया है all changes in weather are caused by. देखिए जितने भी चेंजेस होते हैं वेदर में वो किसकी वजह से होते हैं, तो बहुत सिंपल सा कारण है, that is all because of sun, क्योंकि sun is the major source of energy, sun is the main source of energy on earth. ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Next question, question number 6, the average weather pattern taken over long period of time say dash years is always is called climate of that place. तो क्लाइमेट क्या होता है, अगर किसी भी जगह का हम लोग ने टेम्परेचर, प्रेशर, रेनफॉल पैटर्न, इन सब चीज़ों को अगर 25 ईयर तक चेक किया और उसका एवरेज निकाला तो वो क्या क्रिएट करेगा, वो हमारे पास क्लाइमेट की इंफॉर्मेशन देगा। मतलब जो उससे इंफॉर्मेशन मिलेगी, एक एवरेज इंफॉर्मेशन, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, that is called climate. Next question, question number 7 है। इसमें देखिए क्या बोला गया है, if there is high temperature with heavy rainfall. तो हाई टेम्परेचर भी है साथ ही साथ हैवी रेनफॉल भी है, तो हाई टेम्परेचर से क्या हो जाएगा, हाई टेम्परेचर से हीट आ जाएगी, हॉट आ जाएगा Climate, और साथ ही साथ हैवी रेनफॉल से क्लाइमेट कैसा हो जाएगा, तो वेट हो जाएगा। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्वेश्चन नंबर 7 का आंसर।
क्वेश्चन नंबर एट है, Rajasthan has dash temperature during most part of the year. तो अगर राजस्थान का टेम्परेचर देखेंगे तो कैसा होता है, गर्म होता है, तो हाई टेम्परेचर राजस्थान में होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर नाइन, इसमें कहा गया है dash India receives rain for a major part of year. तो अगर मेजर पार्ट देखा जाए ईयर का तो उसमें जो इंडिया है, मतलब इंडिया का कौन सा पार्ट सबसे ज़्यादा रेनफॉल बोली जाए या सब हमेशा रेनफॉल रिसीव करता है, तो जो आप देखेंगे नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट है इंडिया का। नॉर्थ ईस्टर्न पार्ट मतलब त्रिपुरा हो गया, मेघालय हो गया, मिजोरम हो गया, इन सब में हमेशा बरसात होती रहती है, हमेशा रेनफॉल होती रहती है। तो इसमें और आपको एक बात और भी याद रखनी है कि मायनसराम एक ऐसी जगह है जहाँ पे वर्ल्ड में सबसे ज़्यादा रेनफॉल होती है और ये मेघालय में आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर नाइन के बाद क्वेश्चन नंबर टेन देखेंगे, लेकिन उससे पहले थोड़े से पोलर रीजन्स देख लेते हैं कि पोलर रीजन्स क्या होते हैं। तो पोलर रीजन्स वो रीजन्स हैं जो कहाँ लाई करते हैं, पोल्स पे लाई करते हैं। जैसे मान लीजिए ये हमारे पास अर्थ है, तो आपको पास आपको पता होगा दो पोल्स होते हैं, एक ऊपर नॉर्थ पोल आएगा और नीचे जो पोल आएगा उसको क्या बोलेंगे, साउथ पोल बोलेंगे। देखिए दो पोल्स हो गए, तो यहाँ पे जो इनके आसपास जो रीजन्स होंगे उनको क्या बोला जाएगा, पोलर रीजन्स, ठीक है। और ऐसे रीजन्स जो इक्वेटर के पास होते हैं, दिस इज इक्वेटर, जो सेंटर से लाइन पास होती है दैट इज कॉल्ड इक्वेटर. तो इक्वेटर के जो पोल्स होते हैं, इक्वेटर के जो रीजन्स होते हैं उनको बोलते हैं ट्रॉपिकल रीजन्स, और वहाँ पे जो फॉरेस्ट पाए जाते हैं they are called tropical rain forest, ठीक है। तो उसके एग्जाम्पल्स आप देखेंगे कहाँ कहाँ पाए जाते हैं, तो इंडिया हो गया, मलेशिया हो गया, इंडोनेशिया हो गया, और बहुत सारे एग्जाम्पल्स दिए गए हैं। सिमिलरली आप पोलर रीजन्स के भी कुछ एग्जाम्पल्स देख सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर टेन है, इसमें बोला गया है what is true about polar bears. तो पोलर बियर्स से रिलेटेड जो भी बातें हैं उनमें कौन सी बात यहाँ पे सही है। तो देखिए पहली बात जो बोली गई, they have white fur so that they are not easily visible to snowy white background which protects them from predators, बिल्कुल सही है। जो फर होते हैं पोलर बियर्स में वो किस कलर के होते हैं, वाइट कलर के होते हैं, और वाइट कलर के होते हैं जिसकी वजह से उनको उनके जो प्रेडेटर्स होते हैं, मतलब उनको जो खाने वाले हैं वो उनको नहीं देख पाते और ये सेफली बचे रहते हैं। कौन, पोलर बियर्स। इसके बाद देखिए सेकेंड पार्ट में क्या बोला गया है, they have layer of fat under their skin. तो फैट की एक लेयर होती है उनके अंदर, स्किन में, स्किन के अंदर एक फैट की लेयर होती है जो उनको एक्सट्रीम कोल्ड से बचाती है, ठीक है। तो ये भी ऑप्शन क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। थर्ड में क्या बोला गया है, they are they are good swimmer, ये गुड स्विमर भी होते हैं क्योंकि इनके जो पॉज होते हैं, ठीक है, पंजे जो होते हैं वो कैसे होते हैं, वाइड होते हैं और बड़े होते हैं, जिससे वो आसानी से स्विम कर सकते हैं और वॉक भी कर सकते हैं स्लो में, ठीक है। तो इसके तीनों ही ऑप्शन सही हैं, इसका मतलब option number D that is all of above will be correct. Question number eleven देख लेते हैं। यहाँ पे देखिए पोलर बियर से रिलेटेड कुछ बातें कही गई हैं। तो पोलर बियर में आप देखेंगे तो सबसे पहले अगर आप देखें तो इनके पास वाइट फर है। देखिए वाइट कलर का फर दिखाई पड़ रहा है, क्यों दिखाई, क्यों वाइट फर है? क्योंकि जिस एटमॉस्फेयर में रह रहे हैं, जहाँ पर रह रहे हैं, वो जगह किससे भरी होती है, स्नो से भरी होती है। स्नो भी वाइट कलर की होती है, जिसकी वजह से ये किसी को दिखाई नहीं पड़ते, जो इनके प्रेडेटर्स होते हैं उनको दिखाई नहीं पड़ते और ये बचे रहते हैं, अपने को सेफ रखे रहते हैं, ठीक है। इसके बाद देखिए स्ट्रॉन्ग सेंस होता है स्मेल का। स्ट्रॉन्ग सेंस मतलब ये इनको चीज़ें बहुत जल्दी खुशबू आ जाती है या स्मेल आ जाती है, और उसकी वजह से होता क्या है कि आसानी से अपने जो भी इनका प्रे होता है उसको आसानी से लोकेट कर लेते हैं। इसके बाद देखेंगे आप जो इनके पंजे देख रहे हैं वो थोड़े से बड़े होते हैं, ठीक है, और इनके पास शार्प क्लॉज होते हैं, मतलब जो नाखून आप देखेंगे वो शार्प होते हैं, जिससे ये आसानी से आइज़ में मूव कर सकते हैं, आइज़ में आसानी से वॉक कर सकते हैं। इसके बाद लेयर होती है फैट की, अभी हमने बात करी थी आपसे। और यहाँ पे जब आप देखेंगे तो फर की भी इनके पास दो लेयर्स हैं, ठीक है, दो लेयर्स होती हैं फर की, जिससे आसानी से ये हीट से मतलब कोल्ड से बचे रहते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन जो दिया गया है पेंगुइन के बारे में पूछा गया है, what is true about penguins. तो पेंगुइन से रिलेटेड कौन सी बात यहाँ पे सही है? तो आप पेंगुइन को देख सकते हैं, दो पेंगुइन यहाँ देखिए चिपकी हुई खड़ी हुई हैं, ठीक है। तो हडल्ड पेंगुइन इनको कहा जाता है, हडल्ड मतलब चिपकी हुई हैं, ठीक है, आपस में सटी हुई हैं। इससे होता क्या है, ये इसको हीट ट्रांसफ़र करेगी, ये इसको हीट ट्रांसफ़र करेगी अपनी बॉडी से, और दोनों की बॉडी का जो टेम्परेचर रहेगा वो क्या रहेगा, मेंटेन रहेगा। तो देखिए पेंगुइन के बारे में कौन सी बात सही है पूछी गई है। तो first option is it is white and merges well with white background, तो बिल्कुल सही है। जैसे पोलर बियर्स वाइट होते हैं वो भी वाइट बैकग्राउंड से मर्ज हो जाते हैं, छुप जाते हैं, उसी तरीके से पेंगुइन भी मर्ज हो जाती हैं वाइट बैकग्राउंड से, क्योंकि इनका कलर भी क्या होता है, वाइट होता है। बी ऑप्शन में क्या बोला गया है, it also has a thick skin and a lot of fat to protect it from cold which, देखिए जो चीज़ वहाँ पे थी कि उनके भी स्किन के नीचे फैट था पोलर बियर के, उसी तरीके से पेंगुइन के स्किन के नीचे भी क्या होता है, फैट होता है, जिससे ये क्या होती हैं, बची रहती हैं, इनको कोई असर नहीं पड़ता है, ठीक है। सी ऑप्शन देख लेते हैं। सी ऑप्शन में बोला गया है their bodies are streamlined and their feet have webs, तो बिल्कुल सही है, स्ट्रीमलाइंड बॉडी होती है जिससे ये आसानी से वाटर में स्विम कर सकती हैं। तो इसके चारों ही ऑप्शन सही हैं, तो इसका आंसर हो जाएगा all of above. Next question देख लेते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व है। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व में देखते हैं क्या बोला गया है, Bharatpur bird bird sanctuary is situated at, तो भरतपुर बर्ड सेंचुरी कहाँ सिचुएटेड है, ये सिचुएटेड है राजस्थान में। Next question is question number thirteen, which of the following is true about tropical region. तो ट्रू पूछा गया है कौन कौन सा इसमें होगा, तो it has generally a hot climate because of its location around equator, बिल्कुल सही है, हॉट क्लाइमेट होता है, बिल्कुल सही है। और क्यों क्या होता है, क्योंकि ये पास में इक्वेटर के पास में होते हैं, और इक्वेटर हमेशा हीट रिसीव करता है किससे, सन से, और डायरेक्ट हीट रिसीव करता है, परपेंडिकुलर हीट रिसीव करता है, क्योंकि जो सनरेज आती हैं इक्वेटर पे वो हमेशा कैसी होती हैं, नॉर्मल होती हैं या परपेंडिकुलर होती हैं। Even in the coldest month the temperature is generally higher than about twenty fifteen degree Celsius. मतलब अगर यहाँ पे बहुत ज़्यादा ठंडक होगी तो भी यहाँ का जो टेम्परेचर होगा, तो भी जो ट्रॉपिकल रीजन का टेम्परेचर होता है वो 15 डिग्री सेल्सियस से ज़्यादा होता है। सोचिए कितना ज़्यादा टेम्परेचर रहता है ट्रॉपिकल रीजन पे, और हम लोग भी कहीं ना कहीं इसी रीजन में बिलोंग करते हैं, ठीक है। बहुत सारी पार्ट्स भारत में भी ऐसे हैं जहाँ पर टेम्परेचर क्या रहेगा, टेम्परेचर जो रहेगा वो अ, 15 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहेगा जाड़े में भी। जैसे केरला वेरला साइड आप चले जाएंगे तो वहाँ पे जाड़े में temperature 2 degree Celsius 3 degree Celsius नहीं होता है, वहाँ पे जो आप टेम्परेचर देखेंगे वो 15 डिग्री सेल्सियस के आसपास ही रहता है। ठीक है, सी ऑप्शन देख लेते हैं। सी ऑप्शन बोला गया है during hot summers the temperature may cross 40 degree Celsius, ये भी सही है, ये भी, मतलब तीनों ऑप्शन इसके सही हैं, तो ए बी सी इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। और देखेंगे लास्ट ऑप्शन जो है days are longer than nights throughout the year, ऐसा नहीं है बेटा। होता क्या है, डेज और नाइट दोनों बराबर के होते हैं in case of tropical region, क्योंकि ट्रॉपिकल रीजन्स अभी बताया था हमने आपको, अ, कहाँ लाई कर रहे हैं, इक्वेटर में लाई कर रहे हैं, और इक्वेटर हमेशा ही क्या करता है, परपेंडिकुलर, अ, रेन, अ, लाइट रिसीव करता है किससे, सन से। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा, बाकी ऑप्शन ट्रू हो जाएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 14 देख लेते हैं। उससे पहले देखिए दो तरीके के आपको रेन फॉरेस्ट बताए गए हैं, या एक तरीके का rain forest, tropical rain forest और पोलर रीजन्स हम लोग ने देखे थे अभी। तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में आप देखेंगे तो भारत में कुछ जगह पाई जाती हैं, जैसे वेस्टर्न घाट्स हैं और असम है। ठीक है, वेस्टर्न घाट्स आप लोग ने देखा होगा, ये जो पोर्शन है, ये जो एरिया है, this is called Western Ghats, और ये जो एरिया है इसको बोलते हैं ईस्टर्न घाट्स। वेस्टर्न घाट्स पे जो भी बायोडाइवर्सिटी है बहुत ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे क्या पाए जाते हैं, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं, ज़्यादा वर्षा होती है और इसीलिए ज़्यादा पेड़ पौधे और जानवर भी यहाँ पर पाए जाते हैं। ठीक है, मतलब ये कह सकते हैं कि यहाँ पर जो डाइवर्सिटी है लिविंग ऑर्गेनिजम्स की वो बहुत ज़्यादा है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 है। क्वेश्चन 14 में पूछा गया है large ears of elephant help it to hear even dash sounds. देखिए आपको पता होगा एलिफेंट्स के बड़े-बड़े से कान होते हैं और वो कैसे साउंड उससे सुन सकते हैं, तो जितना भी सॉफ्ट से सॉफ्ट साउंड होगा वो भी क्या करते हैं, एलिफेंट उसको सुन पाते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर 15 देख लेते हैं। 15 में क्या बोला गया है, name the elements that, uh, determine the weather of a place. तो वेदर किसी भी प्लेस का कौन डिटरमाइन करता है, तो बहुत सिंपल है, जैसे टेम्परेचर डिटरमाइन करेगा, प्रेशर डिटरमाइन करेगा, इसके बाद अगर देखेंगे आप तो यहाँ पे विंड की स्पीड डिटरमाइन करेगी, रेनफॉल पैटर्न डिटरमाइन करेगा, तो ये सब चीज़ें इसके एलिमेंट्स हो जाएंगे। क्वेश्चन नंबर 15 में। 16 देख लेते हैं, इसमें क्या बोला गया, when are the maximum and minimum temperature likely to occur during day. तो अगर एक दिन की बात करी जाए, एक पूरे दिन की बात करी जाए, मतलब 24 घंटे में पूछा जाएगा कि मैक्सिमम टेम्परेचर मिनिमम टेम्परेचर कब होता है, तो मैक्सिमम टेम्परेचर आप देखेंगे तो अप्रॉक्सीमेटली 2 पी एम पे होता है, मतलब ये कह सकते हैं आफ्टरनून में होता है। ठीक है, और मिनिमम टेम्परेचर जब आप देखेंगे तो मिनिमम टेम्परेचर को अर्ली मॉर्निंग बोल सकते हैं, मतलब बिल्कुल सुबह वाली जो, अ, सुबह वाला जो टाइम होता है उस समय अर्ली मॉर्निंग में टेम्परेचर जो होता है वो मिनिमम हो सकता है, या राइट नाइट में भी मिनिमम टेम्परेचर हो सकता है, मतलब लेट नाइट में या अर्ली मॉर्निंग में हम लोग यहाँ पर लिख सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 16 में। Next question fill in the blanks है। फिल इन द ब्लैंक्स में जो पहला पार्ट दिया गया है, the average weather taken over long time is called. तो एवरेज वेदर जो होगा एक लॉन्ग टाइम में जो लिया जाता है उसको क्या बोला जाता है, that is called Climate. अभी हम लोग ने Climate की डेफिनेशन भी देखी थी। नेक्स्ट पार्ट में बोला गया है a place receives very little rainfall, तो बहुत कम रेनफॉल हो रही है और साथ ही साथ टेम्परेचर भी कैसा है, हाई है, तो वहाँ का Climate कैसा हो जाएगा? तो देखिए लिटिल रेनफॉल की वजह से, मतलब रेनफॉल कम हुई तो टेम्परेचर जो होगा, मतलब जो Climate होगा वो ड्राई होगा, और साथ ही साथ वहाँ पे आप देख सकते हैं टेम्परेचर हाई है। अब हाई टेम्परेचर की वजह से क्या हो जाएगा, वहाँ पे हीट होगी, मतलब वहाँ पे हॉट होगा। तो हॉट और ड्राई टेम्परेचर यहाँ पे, ड्राई Climate यहाँ पर पाया जाएगा। नेक्स्ट बोला गया है question number 3, the two regions on earth with extreme climatic conditions are dash and dash. तो देखिए दो रीजन्स क्या होते हैं जहाँ पे एक्सट्रीम क्लाइमेटिक कंडीशन होती है। एक्सट्रीम का मतलब या तो बहुत जाड़ा होगा, या मतलब बहुत ज़्यादा ठंड होगी, या बहुत ज़्यादा गर्मी होगी, ठीक है। तो ये दो रीजन्स क्या क्या हैं, तो एक हो जाएगा पोलर रीजन्स और दूसरा क्या हो जाएगा, दूसरा पहला पोलर हो गया, दूसरा क्या हो जाएगा, ट्रॉपिकल रीजन हो जाएगा। और अगर पूछा जाए भारत किस रीजन में आता है, तो आप कहेंगे Bharat comes in tropical region. Next question, question number 18 है, type of climate of the following areas. आपको बताना है Climate कैसे कैसे होते हैं। तो जम्मू एंड कश्मीर आप देखेंगे तो यहाँ पे बारिश होती है, ठीक है, तो इसलिए जो Climate यहाँ का बोल सकते हैं वेट बोल सकते हैं, और थोड़ा सा गर्म भी है कभी कभी, तो इसको वेट एंड वेट ना वेट ही सिर्फ बोलिए, वेट Climate यहाँ पे रहेगा। इसके बाद अगर मॉडरेटली हाई कह सकते हैं, इसमें यहाँ पे जो टेम्परेचर होता है ये मॉडरेट होता है, ठीक है ना, बहुत ज़्यादा जाड़ा होगा ना बहुत ज़्यादा गर्मी होगी, तो मॉडरेट टेम्परेचर होगा, और जो रेनफॉल होगी वो, वो उसको क्या कर देगी, वेट कर देगी। तो wet and moderate type of climate यहाँ पर पाया जाता है। केरला की बात अगर करी जाएगी तो केरला में अगर आप देखेंगे तो हॉट भी होता है और साथ ही साथ वेट भी होता है, ठीक है। तो केरला की अगर बात करी जाए तो हॉट और wet will be the correct answer, क्योंकि केरल जो है वहाँ पे बहुत ज़्यादा गर्मी होती है और बहुत ज़्यादा पानी भी बरसता है, तो hot and wet will be the correct answer of Kerala. Next question C part आप देखेंगे तो सी पार्ट राजस्थान है। राजस्थान में टेम्परेचर कैसा होता है, Climate कैसा होता है, तो राजस्थान का जो Climate है वो कैसा होता है, हॉट एंड ड्राई होता है, मतलब यहाँ पर गर्मी भी होती है और बारिश भी नहीं होती। गर्मी की वजह से तो ये हॉट हो जाएगा और बारिश नहीं होती है जिसकी वजह से क्या हो जाएगा, ड्राई हो जाएगा, ठीक है। इसके बाद नॉर्थ ईस्टर्न इंडिया बोला गया है, तो यहाँ पे हम लोग टेम्परेचर की फ़िलहाल बात नहीं करेंगे, टेम्परेचर तो मॉडरेट ही रहता है, लेकिन रेनफॉल बहुत ज़्यादा होती है जिसकी वजह से Climate कैसा हो जाएगा यहाँ का, वेट हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। Next question is question number 19। इसमें बोला गया है which of the two changes frequently, तो फ्रीक्वेंटली मतलब बहुत जल्दी जल्दी जो चेंज हो उनमें से कौन सा चेंज जल्दी जल्दी होता है, तो Weather जो है और Climate है। तो देखिए Climate जो है वो तो एक एवरेज चीज़ है, एवरेज एक फिनोमेना है जो 25 ईयर्स में अप्रॉक्सीमेटली लिया जाता है, लेकिन Weather में डेली फ्लक्चुएशंस होते हैं, तो यहाँ पे Weather इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 20 देखते हैं, अ कार्निवोर विद स्ट्रिप्स। देखिए कार्निवोर है, कार्निवोर मतलब मांसाहारी कह सकते हैं आप लोग, ठीक है, जो भी जो कुछ भी खा ले एक तरीके से वो कार्निवोर है, ठीक है। वैसे कार्निवोर का मतलब वो होता है जो मीट खाता है, जो फ्लैश खाता है, उसको कार्निवोर कहते हैं, ठीक है। कार्निवोर होता है, हर्बीवोर होता है, एक ओमनीवोर होता है। ओमनीवोर सब कुछ खा लेता है, ठीक है। अब देखिए उसके बॉडी पे क्या है, स्ट्रिप्स हैं, ठीक है, और उसके साथ ही साथ बहुत तेज़ दौड़ता है, moves very fast while कैचिंग इट्स प्रे, अपने शिकार को पकड़ने के लिए बहुत तेज़ दौड़ता है, ठीक है। अब कहाँ पाया जाएगा, अब आप लोग समझ गए होंगे कि ये कौन से एनिमल की यहाँ पर बात हो रही है। जिस एनिमल की बात हो रही है वो आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख के हम लोग को बताइएगा, ठीक है। तो कैसा ये, ये जो एनिमल है ये कहाँ पाया जाएगा, तो ये पाया जाएगा ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में। ना ही ये पोलर रीजन में पाया जाएगा, ना ही ये डेजर्ट्स में पाया जाएगा, ना ही ये ओशंस में पाया जाएगा। ये कहाँ पाया जाएगा, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में, मतलब भारत में भी ये पाया जाता है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 21 देखते हैं। इसमें कहा गया है which features adapt polar bears to live in extremely cold climate. तो कोल्ड Climate की अगर बात करी जाएगी तो कोल्ड Climate में जो पोलर बियर्स रहते हैं उनका एडेप्टेशन किन किन प्रॉपर्टीज़ से होता है, मतलब वो किन किन प्रॉपर्टीज़ को अडेप्ट करते हैं। तो वाइट फर बिल्कुल सही है, फैट बिलो स्किन बिल्कुल सही है, कीन सेंस ऑफ स्मेल भी सही है, तो ए ऑप्शन इसका सही हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 22 है। इसमें कहा गया है the maximum and minimum temperature displayed daily in weather bulletin refers to. तो मैक्सिमम और मिनिमम टेम्परेचर क्या होता है, तो हाईएस्ट डे टेम्परेचर और लोवेस्ट नाइट टेम्परेचर, बिल्कुल सही है। तो मैक्सिमम टेम्परेचर का मतलब क्या हो जाएगा, जो पूरे दिन भर का सबसे ज़्यादा टेम्परेचर रिकॉर्ड किया गया था, और कब रिकॉर्ड किया जाता है, तो दिन में रिकॉर्ड किया जाता है, आफ्टरनून में रिकॉर्ड किया जाता है, वो टेम्परेचर हमारा मैक्सिमम टेम्परेचर हो जाएगा। और जो लोवेस्ट टेम्परेचर होता है वो क्या, मिनिमम टेम्परेचर क्या होता है, तो जो लोवेस्ट टेम्परेचर पूरे दिन भर में रिकॉर्ड किया गया है, चाहे वो मॉर्निंग में रिकॉर्ड किया गया हो अर्ली मॉर्निंग में, चाहे वो लेट नाइट में रिकॉर्ड किया गया हो, तो उसको क्या बोलेंगे हम लोग, लोवेस्ट टेम्परेचर या मिनिमम टेम्परेचर बोलेंगे, ठीक है। Next question, question number 23 देख लेते हैं। इसमें कहा गया है out of the following definition which is most appropriate definition of climate. तो Climate के बारे में कौन सी डेफिनेशन यहाँ पर सही है, तो Climate एक एवरेज फिनोमेना है, तो average weather pattern of many years is called climate, बिल्कुल सही है। तो क्वेश्चन नंबर 23 का option B. Next question, question number 24, इसमें देखिए which of the following briefly describes desert climate. तो डेजर्ट में जो Climate होता है वो कैसा होता है, डेजर्ट में बारिश नहीं होती है और साथ ही साथ गर्मी भी होती है, ठीक है। तो बारिश नहीं होगी तो ड्राई हो जाएगा, और एक तरीके से यहाँ पर ड्राई और हॉट, यहाँ पर बी नहीं हम लोग यूज़ करेंगे, हम लोग ऑप्शन नंबर सी यूज़ करेंगे। तो 24 का जो आंसर हो जाए वो ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा, क्योंकि हॉट भी है और ड्राई भी है। ह्यूमिड मतलब हो जाएगा, ह्यूमिड का मतलब क्या होता है, ह्यूमिडिटी ज़्यादा है, मतलब वहाँ पे बरस, बारिश ज़्यादा हो रही है। तो अगर ज़्यादा टेम्परेचर है, ठीक है, ज़्यादा टेम्परेचर किसी जगह पे होता है और साथ ही साथ वहाँ पे पानी भी बरसता है, तो वहाँ का टेम्परेचर, वहाँ का Climate कैसा हो जाता है, ह्यूमिड हो जाता है। लेकिन डेजर्ट्स में ऐसा नहीं होता। डेजर्ट्स में क्या होता है, टेम्परेचर जो है वो हॉट होगा और ड्राइनेस भी बनी रहती है, क्योंकि वहाँ पर बारिश भी नहीं होती है। तो ऑप्शन सी इसका सही हो जाएगा। ट्वेंटी फिफ्थ में देखिए पहेली की बात करी गई है, पहेली कहीं घूमने गई है, वाइल्ड, वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में गई है, और उसने क्या क्या देखा, तो डेंस वेजिटेशन थे, ट्रीज, श्रब्स, हर्ब्स थी, इसके साथ ही साथ वैरायटी ऑफ एनिमल्स थे, जैसे मंकी हो गया, बर्ड्स हो गए, एलिफेंट्स हो गए, तो ये सब पाए गए। बताना है आपको ये जो सेंचुरी है कहाँ पर सिचुएटेड है। तो टेम्परेट रीजन ठंडा होता है ऐसा नहीं है, ट्रॉपिकल रीजन में हो सकता है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, ट्रॉपिकल रीजन ही होगा, ठीक है। बाकी दोनों क्या हैं, गलत हैं, ठीक है। कोस्टल रीजन क्या होते हैं, तो समुद्र के जो किनारे होते हैं उनको कहते हैं कोस्टल रीजन। जैसे ये जो है ये कोस्टल रीजन्स हैं, ठीक है। ये जो जगह आपको दिखाई पड़ रही है सब कैसे होते हैं, कोस्टल रीजन है, तो ये कोस्टल रीजन की प्रॉपर्टी नहीं बताई गई है। क्वेश्चन नंबर 26 देख लेते हैं। Given below are some adaptive features of animals, ठीक है। तो देखिए अब पोलर बियर के बारे में बताना है कि कौन सा इसमें फीचर पोलर बियर का होगा। तो देखिए लेयर ऑफ फैट बिल्कुल सही है, long curved and sharp claws भी बिल्कुल सही है, स्लिपरी बॉडी गलत है, और फोर्थ जो है थिक वाइट फर ये भी सही है। तो इसका 1, 2 एंड 4 आंसर सही हो जाएगा, तो option number D is correct, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, 35 क्वेश्चन हम लोग को देखने हैं, कुछ और क्वेश्चन बचे हुए हैं। Which of the following statement is incorrect for penguins. तो पेंगुइन के लेके कौन सी बात इनकरेक्ट है, तो ये पहला ऑप्शन जो हडल है बिल्कुल सही है, दो, दोनों साथ में चिपके रहते हैं। कैन नॉट स्विम गलत है, स्विम कर सकते हैं, ठीक है। वेब्ड फीट होती है बिल्कुल सही है, जिससे वो आसानी से मूव कर सकते हैं। स्ट्रीमलाइन बॉडी होती है जिससे आसानी से वो तैर सकते हैं, स्विम कर सकते हैं, ठीक है। तो ये ऑप्शन इसका बी गलत हो जाएगा, तो बी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन is question number 28। तो read the following environmental conditions of tropical rain forest. तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट से रिलेटेड कौन सी कंडीशन यहाँ पर सही है आपको ये बताना है। तो पहला हॉट एंड ह्यूमिड Climate है, बिल्कुल सही है। सेकंड बोला गया है unequal length of day and night, तो ये गलत है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में इक्वल लेंथ होती है डे और नाइट की। नेक्स्ट बोला गया है अबंडेंट रेनफॉल, ये भी सही है, अबंडेंट रेनफॉल होगी। और साथ ही साथ है अबंडेंट लाइट एंड मॉइस्चर, तो ये भी सही है। तो इसका आंसर क्या सही हो जाएगा, 1, 3 और 4 आंसर इसका सही हो जाएगा। So option number C is correct. Next question देख लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन नंबर 29। तो क्वेश्चन नंबर 29 देखेंगे अब हम लोग। क्वेश्चन नंबर 29 में देखिए क्या बताया गया है, the coldest region on earth is the. तो कोल्डेस्ट रीजन अर्थ पे क्या है, तो वो है पोलर रीजन, ठीक है, एक्सट्रीम है temperature. Choose one odd odd, सबसे मतलब इसमें बताना है आपको अलग कौन सा है, तो आप इसमें चार प्रॉपर्टीज़ देखिए दी गई हैं। Thick layer of fat under the skin बिल्कुल सही है, पोलर बियर में होता है। वाइट फर भी सही है, पोलर बियर में भी होता है। लॉन्ग ग्रास्पिंग टेल ये पोलर बियर में नहीं होता है, ठीक है। Wide and large feet with sharp claws ये भी पोलर बियर में पाया जाता है। तो मतलब यहाँ पे एक तरीके से जो ए, बी और डी ऑप्शन है वो पोलर एनिमल्स में होते हैं और जो पोलर बियर में होते हैं, और जो सी ऑप्शन है वो पोलर बियर का अडेप्टेशन नहीं है, तो सी ऑप्शन इसमें ऑड वन आउट हो जाएगा, ठीक है। Next question, question number 31 देखते हैं। Give one example of animal that can live both in water and on land. तो अब आपको एक ऑप्शन ये बताना है, एक आंसर ये बताना है कि कौन सा ऐसा एनिमल है जो लैंड पे भी रहता है और जो जो मतलब वाटर में भी रहता है उसको कौन क्या कहते हैं, तो उनको कहा क्या जाता है वो आप बताइएगा। एग्जाम्पल बहुत सारे हैं, जैसे टर्टल है, फ्रॉग है, ठीक है, स्नेक है, तो बहुत सारे एग्जाम्पल्स इसमें हो जाएंगे। Name two animals each that live in polar region. तो पोलर रीजन में अगर आप दो एग्जाम्पल देखा जाए तो पोलर रीजन में क्या हो जाएगा, पोलर रीजन में हो जाएगा हमारे पास में पोलर बियर और साथ ही साथ पेंगुइन। लेकिन अगर ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट की बात बोली जाए तो ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में क्या हो जाएगा, हमारे पास हो जाएगा जैसे दो चीज़ें, जैसे हम लोग टाइगर की बात कर ले, लायन की बात कर ले, एलिफेंट की बात कर ले, बहुत सारे एग्जाम्पल इसमें आ सकते हैं। ठीक है, क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देखते हैं इसके बाद। तो क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री देख लेते हैं। थर्टी थ्री क्वेश्चन में क्या कहा गया है, स्टेट यहाँ पे ट्रू और फॉल्स बताना है और मेनली आपको करेक्ट भी करना है। तो फर्स्ट में बोला गया है it is easy to predict weather than climate, तो ये गलत है। वेदर डेली का डेली चेंज होगा तो उसको आसानी से प्रेडिक्ट नहीं किया जा सकता है, लेकिन Climate क्योंकि एक एवरेज है उसको आसानी से हम लोग कैलकुलेट कर सकते हैं, तो इसका आंसर ए हो जाएगा। इसके बाद देख लेते हैं बी ऑप्शन है, since very few prey are available polar bear does not need to have a strong sense of smell. ये गलत है, पोलर बियर के पास अच्छी सेंस ऑफ स्मेल होती है, they have a strong sense of smell, जिससे वो आसानी आसानी से अपने प्रे को क्या कर सकते हैं, कैच कर सकते हैं। तो ये हो जाएगा पहला वाला तो हो जाएगा फॉल्स, दूसरा भी हो जाएगा फॉल्स। तीसरे पे आते हैं penguins stick together to fight cold polar temperature, ये तो ट्रू है, ठीक है, आपस में हडल रहते हैं, एक दूसरे से चिपके रहते हैं। इसके बाद डी ऑप्शन देख लेते हैं। डी ऑप्शन बोला गया है tropical rain forest are cool and humid throughout the year because of heavy rains all the time. ये भी क्या है, ये कूल, देखिए कूल बोला है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में कूल थोड़ी ना होता है, तो हॉट होता है, तो ये भी क्या हो जाएगा, फॉल्स हो जाएगा। ठीक है, next question, question number thirty four देख लेते हैं। थर्टी फोर में बोला गया है Sultanpur bird sanctuary situated at, तो सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी कहाँ सिचुएटेड है, it is situated at Haryana, Haryana में सिचुएटेड है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन और आज का लास्ट क्वेश्चन देख लेते हैं, मैच द फॉलोइंग है। तो रेड आई फ्रॉग जो होता है इसके जो पैर होते हैं वो रेड कलर के भी मैं आपको दिखाऊंगा, चिपचिपे पैर होते हैं, तो यहाँ पे हो जाएगा स्टिकी पैड्स ऑन फीट। ठीक है, पेंगुइन की बात करी जाएगी तो स्ट्रीमलाइन बॉडी है, ये बिल्कुल सही जुड़ा हुआ है इसके साथ में। टाइगर्स के बारे में बात करें तो टाइगर्स बहुत चीज़ों को आसानी से सुन सकते हैं, ठीक है, बहुत सेंसिटिव होते हैं इनके कान। इसके बाद लॉन्ग लायन टेल्ड मैकेकू जो है वो क्या होता है, सिल्वर वाइट मेन है ये, मतलब लॉन्ग टेल्ड मैकेकू जो है ये एक तरीके का मंकी है, अभी मैं आपको दिखाता हूँ। इसकी जो बियर्ड्स हैं वो एक तरीके से कैसे होती हैं, सिल्वर कलर की होती हैं। चलिए एक बार डायग्राम में देख लेते हैं क्या क्या चीज़ें हैं। तो देखिए टाउकन के बारे में बताया गया है, ये एक माइग्रेटरी बर्ड है, बहुत इंपॉर्टेंट बर्ड है। इसके बाद लॉन्ग टेल्ड मैकेकू जो है वो ये है, देखिए आपको दिखाई पड़ रहा होगा, ये एक तरीके का बंदर है, मंकी है, जो यहाँ पे देखिए बैठा हुआ है, और इसकी जो बियर्ड्स हैं वो सिल्वर कलर की आपको दिखाई पड़ रही होंगी।
एक देखिए ये बहुत प्यारा सा मंकी है जिसको न्यू वर्ल्ड मंकी भी कहा गया है। ये सब ऐसे एनिमल्स हैं जो बहुत कम पाए जाते हैं, एक्सटिंक्ट हो चुके हैं एक तरीके से, ठीक है। और ये देखिए रेड आइड फ्रॉग है, इसकी जो ये फीट्स हैं यहाँ पे देख सकते हैं आप लोग, रेड कलर की जो फीट्स हैं इसमें एक स्टिकी मटेरियल होता है, ठीक है। तो आज के लिए फ़िलहाल हमारे पास इतना ही है। अगले लेक्चर पर एक और नए एमसीक्यू सेशन के साथ आपके साथ फिर से मुलाकात होगी। Till then good bye, thank you very much, जय हिंद।